Hello student, you are welcome to class. आज की क्लास में हम Evans Tries An O Level, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, इसके बारे में जानेंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी क्लासेस में बताया हुआ है कि आपको किस तरह से एक शॉर्ट नोट बनाने हैं अपने, तो आप Evans Tries An O Level इस तरह से आप ई टी ओ एल करके लिख सकते हैं। अब सबसे पहले इनका, इसमें जो हमारे कैरेक्टर्स हैं उनको देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो इवांस है, इवांस ये क्या है, इसका फुल नेम है जेम्स रॉड्रिक इवांस। तो आप लोग इस तरह से कैरेक्टर्स को सबसे पहले लिख लीजिए। तो फर्स्ट जो है आपका इवांस है, जो कि एक प्रिजनर है। अगला जो कैरेक्टर है इम्पोर्टेंट वो है आपका इसमें governor and Jackson and Stephen, ये आप लोग लिख सकते हैं। और फाइनली आपको एक और लिखना है, वो है आपका मैकलेरी। मैकलेरी जो है वो एक पार्सन है, चर्चमैन है। बाद में हम देखेंगे कि अब हम लोगों को कैरेक्टर्स तो पता चल चुके हैं कि सबसे पहले आप लोगों के पास में कैरेक्टर्स में इवांस आ चुका है और Jackson and Stephen and McLeary. So इतने जो हमारे कैरेक्टर हैं ये आपके ब्रेन में होने चाहिए, तब जाके आप पूरी स्टोरी आपको याद हो पाएगी। और बहुत सारे एनिमेशंस यूट्यूब पे हैं, वो सब देख के आप स्टोरी को तो समझ सकते हैं, लेकिन स्टोरी को कहीं ना कहीं आपको पेज पे लिखना है। तो पेज पे लिखने के लिए आपको एक फॉर्मेट आप लोगों को ध्यान रखना है, जो कि है आपका पास्ट इंडेफिनिट। हम काफ़ी बार कर भी चुके हैं कि पूरी स्टोरी में जितने हैं वो आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे कि आ, सभी मेल हैं तो हम ही स्टार्ट करेंगे, ही से लिखना शुरू करेंगे और उसके बाद second form of the verb से हम ज़्यादातर स्टोरी हम इसी तरह से लिखेंगे। अब जो बेसिक फॉर्मेट है स्टोरी का, जैसा कि ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ और हम प्रैक्टिस भी कर चुके हैं काफ़ी बार क्लासेस में कि आ, हमारे पास एक आदमी होगा, या तो ये कहीं जाएगा, वहाँ पर वहाँ से वापस आएगा और कुछ या तो बोलेगा, इसी तरह से आ, इसी तरह से स्टोरी चलती रहेगी। बस हमें ध्यान रखना है कि हम सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे स्टोरी को डेवलप करने में अभी। तो इस स्टोरी को चलिए देखते हैं कि किस तरह से ये चल रही है। कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स होंगे, उन्हें हम अंडरलाइन करेंगे और स्टोरी को समझने का समझने की कोशिश करेंगे। तो स्टोरी शुरू होती है जो जेम्स रॉड्रिक एवांस है। तो एवांस हम इसे अब शॉर्ट में बोलेंगे। Evans was a prisoner who had earlier escaped thrice from the prison. यहाँ पे एक वर्ड आया आपका एस्केप। एस्केप मीन्स होता है बच के निकल जाना। तो इवांस क्या है, वो एक प्रिजनर है, कैदी है, और वो तीन बार अपनी जो प्रिजन है, जेल से वो निकल चुका है। तो अब आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन देखिए कि हमने देखा सेंटेंस को देखिए, who had earlier escaped thrice from the prison. अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंस है उनके लिए जो बहुत बेसिक से सीख रहे हैं, जैसा कि ज़्यादातर बच्चे क्लासेस में सीख रहे हैं। तो हमें ध्यान देना है कि हम जो फॉर्मेट है, बेसिक फॉर्मेट है, उस पर हम लिख रहे हैं कि ये क्या है, आपका जो कैरेक्टर होता है उसको हम मान के चलेंगे, उसके बाद हम वर्ब को लिखेंगे और फिर जो भी चीज़ें हैं उनको हम ऐड करते हुए चलेंगे। तो हम अगर इसको बहुत सिंपल सेंटेंस में लिखें तो हम पहले तो हम इसका इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि ये कौन है, इवांस कौन है, एक प्रिजनर है, ठीक है। तो हमने लिख लिया कि Evans is a prisoner. अब पास्ट में लिख रहे हैं तो हमने लिख देना है was, Evans was a prisoner. ये लाइन क्लियर हो गई। अब क्या किया है, जो प्रिजनर है इवांस, उसने क्या किया है, वर्ब रख लेंगे। तो वर्ब है आपका एस्केप, तो एस्केप हमने लिख लिया। तो हमारा जो सेंटेंस बनेगा वो बनेगा Evans escaped from the prisoner. अगर हम बहुत सिंपल सेंटेंस इसको लिखेंगे तो हमारे पास लिखने के लिए अब दो सेंटेंसेज आ चुके हैं। एक हो गया हमें इंट्रोडक्शन, जो हमने फर्स्ट हर चैप्टर में जब भी हम शुरू करते हैं स्टोरी लिखना तो कोई ना कोई कैरेक्टर होता है और हम उसका उसको इंट्रोड्यूस करते हैं। तो James Roderick Evans was a prisoner, ये तो हो गया उसका इंट्रोडक्शन। अब वो जो जो करेगा इस पूरे चैप्टर में हम उसको आगे लिखते चलेंगे वर्ब की फॉर्म में। तो हमें वर्ब आनी चाहिए, बाकी पूरी स्टोरी हम लिख पाएंगे। तो हम लिखेंगे he escaped from the prison. आगे बढ़ते हैं, therefore in he was titled Evans the Break. अब उसका जो नेक्स्ट नेम है वो कौन सा है, इवांस द ब्रेक। तो आप अपना शॉर्टकट बनाते रहिए अपनी नोटबुक में। जैसे आपने इवांस लिखा, अब इवांस के साइड में आप लिख सकते हैं कि वो कौन है, प्रिजनर है, ठीक है, प्रिजनर हो गया। उसके बाद उसका जो नेम है वो क्या है, इवांस द ब्रेक। तो दो चीज़ें आप लोगों को उसके बारे में पता चल गई। Now he was in the prison for the fourth time, और अब वो प्रिजन में कौन से टाइम के लिए है, फोर्थ टाइम के लिए वो प्रिजन में है। And all of a sudden he developed curiosity to appear in O level German examination. O level German examination, German language का एक एग्जामिनेशन है ओ लेवल का। वो कहता है कि मुझे ओ लेवल जर्मन एग्जामिनेशन में बैठना है, which also was an effort to break the prison. और ये उसकी एक चाल होती है कि वो ओ लेवल एग्जामिनेशन में, तो अब आपको समझ में आ गया होगा Evans tries an O level chapter का नाम क्यों है। अब वो फिर से वहाँ से एफर्ट, उसका जो प्रयास है वो जेल से भागने का है। तो कहानी अभी तक आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि इवांस क्या है, एक प्रिजनर है, तीन बार वो ऑलरेडी जेल में जा चुका है, चौथे टाइम अब वो जेल में है और वहाँ से भागना चाहता है। तो उसकी जो प्लानिंग है वो क्या है, वो कहता है कि ओ लेवल जर्मन एग्जामिनेशन में मैं बैठूंगा, और यहाँ से वो शुरू करता है अपनी planning. He started night classes in O level German. तो फिर से मैंने आप लोगों को कहा है कि स्टोरी तो आप लोगों को समझ में आई जाएगी, याद भी हो जाएगी, लेकिन उसको लिखना कैसे उसे आप समझ लीजिए। अब हम ही यूज़ कर रहे हैं, ही यूज़ कर रहे हैं हम इवांस के लिए। तो ही स्टार्टेड, तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम ही यूज़ कर रहे हैं, फिर सीधे second form of the verb use कर रहे हैं और कहानी डेवलप तो होती जाएगी। अभी शॉर्ट फॉर्म में हम अभी फिर से लिखेंगे इस स्टोरी को। He started night classes in O level German and government arrange to examine Evans for O level in his prison cell. तो his prison cell, his जो है आपका प्रोनाउन है, हम लोग इसे प्रैक्टिस कर चुके हैं, तो आप लोगों को सेंटेंसेस थोड़े से अब आ, समझ में आ रहे होंगे। The governor takes utmost care to see that he would not be fooled. अब यहाँ पे क्या होता है कि आ, बात चलती है जब इवांस कहता है कि मुझे ओ लेवल जर्मन सीखना है, तो उसके बाद उसका एग्जामिनेशन होने वाला है और वो एग्जामिनेशन कहाँ किया जाता है, प्रिजन सेल में ही किया जाता है। मतलब जो जेल है, जेल के अंदर ही क्या किया जाता है, एक सेटअप बनाया जाता है और वो लोग वहीं बैठकर क्या करेंगे अब, आ, वो लोग वहीं बैठकर क्या करने वाले हैं, एक टेस्ट देने वाले हैं। तो अब आप लोग देख सकते हैं कि जेल के अंदर ही क्या किया जाएगा। तो गवर्नर जो है वो गवर्नर वहाँ पे दो लोगों को रखता है, जैक्सन और स्टीफन को रखता है नज़र रखने के लिए। ओके, तो अब देखते हैं प्लानिंग किस तरह से होती है। Governor takes utmost care to see that he would not be fooled. उसे बेवकूफ़ ना बनाया जाए इसके लिए जो गवर्नर है वो बहुत ज़्यादा केयर करता है हर चीज़ की। Every care was taken to make Evans prepare for the exam. He was tutored by a German tutor for six month. और उसे छः महीने तक क्या किया जाता है, ट्यूटर्ड किया जाता है, उसको पढ़ाया जा सकता है। अब इसी सेंटेंस को अगर ये आपको पैसिव वॉइस में थोड़ा सा टफ लगे तो आपको क्या करना है कि इसे आप सिंपल, काम कौन कर रहा है, जर्मन ट्यूटर कर रहा है, तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे जर्मन ट्यूटर ट्यूटर्ड, आप इसे इस तरह से लिख लेंगे ट्यूटर्ड, ये आपकी वर्ब है यहाँ पे, ट्यूटर्ड हिम, किसको, इवांस को। उसने कितने महीने के लिए पढ़ाया, for six months. The day before the exam he the tutor wishes good luck but makes it clear that he had hardly any chance of getting through. But Evans gives an ironical twist to the tutor's observation by saying, I may surprise everybody. अब यहाँ पे क्या होता है कि जो ट्यूटर है उसका, वो कहता है कि आ, आपका बहुत कम चांसेस है कि आप पास हो पाओ, और जो इवांस है वो उसे कहता है कि आई मे सरप्राइज एवरीबडी, कि मैं सभी को क्या कर लूँगा, सरप्राइज कर लूँगा अपनी परफॉर्मेंस से।
On the day of the exam Jackson and Stephen visited Evans cell. तो आप लोगों को याद होगा कि जो जैक्सन और स्टीफन कौन थे। जैक्सन और स्टीफन जो हैं, जैक्सन एंड स्टीफन दोनों के दोनों कौन से हैं, पुलिस पर्सनल हैं। दोनों के दोनों वहाँ पर आते हैं, आ, उसकी सेल में आते हैं, उसका जो कमरा है, जेल का कमरा, आ, उसमें आते हैं। Took away everything that may help him enjoy himself. Evans was insisted to take away the hat but he refused saying that was lucky charm. अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देनी है कि जब इवांस को बोला जाता है कि उसका जो हैट है उसको हटा दिया जाए तो वो मना कर देता है। वो कहता है कि ये जो है ये मेरी एक लकी चार्म है। लकी चार्म का मतलब क्या होता है? लकी चार्म का मतलब है कि जिससे हमें लगता है कि ये चीज़ मेरे लिए अच्छा है, मेरे लिए लकी है। तो इवांस, लेट्स रिमूव दिस, इनको हटाकर फिर देखते हैं। Evans cell was bugged so that, so that the governor could himself listen to each and every conversation in the cell. अब क्या है कि जो आ, वहाँ पे सेल में एक माइक्रोफोन भी सेट कर लिया जाता है जिससे कि गवर्नर सारी चीज़ें सुन पाए, सारी कॉन्वर्सेशन, सारी बातचीत सुन पाए। The invigilator Reverend S McLeary, तो जो ये रेवरेंड एस मैकलेरी है ये एक चर्च मैन है, ठीक है, ये एक पार्सन है, तो ये चर्च से आया हुआ है। Left his house at 8:45। तो ध्यान दीजिए कि जो मैकलेरी है वो 8:45 पर घर से चलता है। As the exam was to, to begin at 9:15 A M. तो ये कई बार पूछा जा सकता है, या आपको आंसर uh, डिवेलप करने में ये सारी चीज़ें लिखनी होंगी। तो जो एग्ज़ाम शुरू होने वाला है वो 9:15 पे शुरू होने वाला है। McLeary came having a brown suitcase. अब ध्यान दीजिए कि जो मैकलेरी है वो क्या-क्या लेके आया हुआ है अपने साथ, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो उसके पास एक सूटकेस है, मैकलेरी के पास क्या है, having a brown suitcase, brown suitcase है, सेमी इन्फ्लेटेड रबर रिंग, और इस सूटकेस में क्या है, एक इन्फ्लेटेड क्या है, एक रबर रिंग है, एंड नीडेड फॉर हेमरॉइड्स। अब ये हेमरॉइड्स या पाइल्स जिसे कह सकते हो आप, uh, उसके लिए उसने कहा था कि uh, मुझे पाइल्स की प्रॉब्लम है, so he wanted to sit on it and to searched and left to complete the task. And Stephen sitting outside the cell every now and then peeped into the cell. अब ध्यान दीजिए कि जो सेटअप है वो किस तरह से, मैंने आप लोगों को बताया था कि सेल के अंदर क्या है, वो बैठा हुआ है, मैकलेरी बैठा हुआ है, और इस साइड को इवांस बैठा हुआ है, और जो सेल है, सेल की दीवार पर जो प्रिजन सेल है उसकी दीवार पर क्या लगाया गया है, एक माइक्रोफोन लगाया गया है और बाहर जो है स्टीफन खड़ा है और वो बार बार अंदर देखता है। Stephen was sitting outside and he peeped. यहाँ पे एक वर्ड आया है पीप। पीप मीन्स होता है झांकना, तो अंदर बार बार झाँक कर देखता है कि सभी ठीक ठाक चल रहा है। The exam begins and Evans was asked to write index number, center number. और ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को ध्यान रखनी है कि सेंटर नंबर लिखा था 313 and two seventy one. At 9:40 A M McLeary asked the correction slip. McLeary correction slip के लिए uh, पूछता है and Evans hardly understood anything, kept his pen between lips and staring towards the door. जो मैक इवांस है उसने बस अपना जो पेन है वो अपने लिप्स में दबा के रखा हुआ है। एंड स्टेयर, स्टेयर मीन्स होता है आ, किसी चीज़ को घूरना, पीप मीन्स झांकना, स्टेयर मीन्स किसी चीज़ को देखना। So he was staring towards the door. At 10:15 Evans requested for a blanket. अब 10:15 पे इवांस जो है वो ब्लैंकेट, एक कंबल मांगता है। The exam got over at eleven ten twenty और 11:20 पे क्या होता है, एग्ज़ाम जो है वो ख़त्म हो गया। स्टीफन एस्कॉर्टेड, यहाँ पे एक वर्ड आया है एस्कॉर्ट। एस्कॉर्ट मीन्स होता है किसी के साथ में एज अ बॉडीगार्ड चलना। तो जो इनविजिलेटर था, invigilator, who is invigilator, McLeary was invigilator. To the main gate and took a look into Evans cell and found the invigilator actually Evans wounded. अब यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही इनविजिलेटर को दरवाजे से बाहर छोड़कर, गेट से बाहर छोड़कर स्टीफन वापस आता है तो देखता है कि वहाँ पे जो मैकलेरी है वो क्या है, मैकलेरी के चारों तरफ ब्लड फैला होता है और मैकलेरी ज़मीन पर गिरा होता है। And then what he did, जो स्टीफन है वो क्या करता है, डायरेक्टली गवर्नर को क्या कर देता है, फ़ोन करता है, इन्फॉर्म कर देता है। The latter was to be hospitalized but informed that he was all right and asked them to follow Evan. अब जो आपका मैकलेरी है, मैकलेरी को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, उसे हॉस्पिटलाइज किया जाता है। देखिए हॉस्पिटलाइज, ये हॉस्पिटल से ये वर्ड बना हुआ है और मैंने आपको कई बार बताया है क्लास में कि हम किस तरह से हॉस्पिटल एक क्या है, नाउन है और उससे हम क्या बना दे रहे हैं, वर्ब बना दे रहे हैं। तो कई बार हमारी इससे वोकेबलरी बहुत तेज़ी से बढ़ती है, नहीं इन चीज़ों को हमें थोड़ा सा ध्यान देना है। हॉस्पिटल से हम, क्योंकि हम हॉस्पिटल वर्ड को ऑलरेडी जानते हैं तो उसी से हम हॉस्पिटलाइज एक वर्ब इजीली बना सकते हैं। तो उसे हॉस्पिटलाइज किया गया मैकलेरी को और उसने कहा कि मैं क्या हूँ, मैं ठीक हूँ, और वो कहता है कि जाके आप क्या करो, इवांस को फॉलो करो।
Thus he escaped the prison. और इस तरह से जो इवान है वो प्रिजन से भाग जाता है। When the invigilator was not found in the hospital they went to the residence of Reverend S McLeary. अब यहाँ से ट्विस्ट आता है कहानी में। फिर वो देखते हैं कि जो इन्विजिलेटर है वो भी हॉस्पिटल में नहीं है, वहाँ से भाग चुका है। तो जाते हैं और देखते हैं कि मैकलेरी जो था चर्चमैन, उसके घर पे जाते हैं। तो वहाँ जाके उन्हें वो क्या मिलता है, bound and bagged in his study in Broad Street. उसे क्या कर दिया गया, क्या क्या किया गया था, उसे बांध कर कहीं पर रख दिया था घर पे। He has been there since eight fifteen A M और एट फिफ्टीन ए एम से मैकलेरी को वहाँ पे बांध के रखा गया था। तो अब आपको स्टोरी समझ में आ रही होगी, जो मैकलेरी एक्चुअल में वहाँ के पे गया था वो इवांस का फ्रेंड ही होता है। Now everything was clear to governor, और गवर्नर अब सारी कहानी समझ जाता है। Ivan escaped the prison the fourth time, अब चौथी बार भी वो जेल से भाग चुका है। But by taking the hint from the question paper the governor reached the hotel where Evans was and was captured him and came to know how he planned his escape and said that his game was over. तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जो गवर्नर है, गवर्नर क्या करता है कि जाता है और उसकी एक पेपर शीट पे देखता है। पेपर शीट पे मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे लिखा हुआ था centre number three one three and two seventy one. तो ये क्या होता है, ये आपका जो होटल होता है, होटल का रूम नंबर उसने लिखा होता है। आ, क्योंकि जो इंडेक्स नंबर होता है मैकलेरी उसे हिंट देता है कि आप इस होटल में जाके रुकोगे। ओके, सो गवर्नर ने क्या किया, उसे इवांस को बहुत अच्छे से इंटरोगेट किया, उसके उससे कहा कि अब तुम्हारी सारी जो कहानी है वो हमें पता चल चुकी है, अब आप पकड़े जा चुके हो और अब तुम्हें सारी मुझे सारी चीज़ें बता देनी चाहिए। इवान सारी चीज़ें गवर्नर को क्या कर देता है, बता देता है। He tells everything to governor. Ivan surrenders himself to governor. The governor tells Ivan they would meet soon. यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इवांस ने खुद को सरेंडर कर दिया है फिर से गवर्नर के पास, और गवर्नर कहता है इवांस से कि वो दोबारा मिलेगा। The moment they are rid of the governor, the so called prison officer, a friend of Evans, unlock the handcuff and ask the driver to move fast, and Evans tells him to return to Newbury. अब यहाँ पे देखिए, टू टर्न टू न्यूबरी, वो न्यूबरी एक जगह है, वहाँ चले जाते। Evans thus has the last laugh, और इवांस वहाँ पर हंसता है। अब देखिए फिर से स्टोरी में ट्विस्ट आता है। गवर्नर उसे पुलिस ऑफिसर के साथ में भेजता है, लेकिन जो पुलिस की जो वैन होती है वो एक्चुअल में उसे चला कौन रहा होता है, इवांस का फ्रेंड ही उसे चला रहा होता है।
और इवांस उसे कहता है कि चलो अब मुझे कहाँ लेके चलिए। उसका हैंडकफ्स, हैंडकफ मीन्स जो हथकड़ी होती है उसे अनलॉक कर देता है उसका फ्रेंड और उसे लेके पुलिस ऑफिसर, क्योंकि उसमें पुलिस ऑफिसर को हटा दिया जाता है और वो उसका फ्रेंड ही होता है इवांस का, और इवांस उसके साथ में निकल जाता है। इवांस अ क्लेप्टोमैनियक, एक वर्ड इसमें पूछा जाता है क्लेप्टोमैनियक। क्लेप्टोमेनियक का मतलब ये होता है कि ऐसा इंसान जिसे छोटी छोटी चोरियां करने का शौक होता है। ऑलराइट, तो इवांस वहाँ से फिर से फोर्थ टाइम भा, भाग चुका है। अब थोड़ी सी इसमें हम चीज़ें देखेंगे जो इम्पोर्टेंट आपको टॉपिक्स याद रखने हैं। तो ये क्या है, इवांस के बारे में हमने काफ़ी सारी चीज़ें देख ली हैं। तो अगर आप कैरेक्टर के बारे में बनाते हैं तो मैंने आपको शॉर्टकट्स बताया था क्लास में, वो ऑलरेडी आप लोगों को पता होगा। इवांस हो गया, इवांस के बारे में हम लोगों ने देख लिया, उसे इवांस द ब्रेक भी बोला जाता है, इवांस द ब्रेक बोला जाता है। वो फोर्थ टाइम जा जा रहा होता है प्रिजन से भाग के, और वो क्या है आपका क्लेप्टोमेनियक है, इसको आपको ध्यान रखना है। Now let's go ahead, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं ऑलरेडी एंड ये स्टोरी हम फिनिश कर चुके हैं। तो आपको क्या करना है, इसमें दो तीन चीज़ें हैं। अगर हम देखें, एक तरह से हम रिवीजन नोट्स अपने बना सकते हैं कि आपको कैरेक्टर्स लिख लेने हैं अपनी नोटबुक में। आप क्या करेंगे, कैरेक्टर्स ज़रूर लिख लेंगे सारे, और कैरेक्टर्स के साथ साथ में थोड़ा उनका इंट्रोडक्शन लिखने की कोशिश कीजिए। जैसे हम लिखें कि इवांस हमने लिख लिया, तो इवांस क्या है, एक प्रिजनर है। ओके, तो हम इसे बोलना सीखेंगे, इवांस वॉज अ प्रिजनर। उसके बाद हमने लिख लिया मैकलेरी, ठीक है, तो मैकलेरी लिखा, तो मैकलेरी के आगे हम लिख लेंगे ही वॉज अ चर्चमैन, और सीधे लिख सकते हैं इनविजिलेटर, क्योंकि चर्च मैन ही क्या था, इनविजिलेटर भी था, तो invigilator. Okay, and then we will write down Jackson, Jackson लिखा, स्टीफन लिखा, ठीक है, तो Stephen, they both were police personnels. So and governor, तो गवर्नर है आपका। तो इस तरह से आप इस स्टोरी को डेवलप करेंगे। अब इसे अगर हम बहुत शॉर्ट में लिखें तो हम पहले क्या करेंगे कि जो कैरेक्टर्स हैं उनको आ, उनका इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि वो क्या हैं, और फिर हम अपनी जो वर्ब्स हैं उन्हें आप क्या करेंगे, लिख लेंगे अपनी नोटबुक में। वर्ब्स ज़रूर लिख लीजिए, जैसे स्केप हो गया, और उसके बाद ही डेवलप्ड, यहाँ पे डेवलप आपका वर्ब हो गया, and he was an effort, he started, government governor arranged O level, governor takes utmost care, and he was taken to, he was tutored, यहाँ पे ट्यूटर आपकी वर्ब हो गई है। तो ये सारी आपको uh, यहाँ पे विशेज़, आपको ये सारी क्या करनी है, जितनी वर्ब्स मैंने uh, अभी यहाँ पे मार्क की हैं इन सभी को आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे।
On the day of the exam, यहाँ से आगे चलते हैं। यहाँ पे अगली वर्ब है आपकी विजिटेड, यहाँ पे help, insisted, refuse and it was bugged and here listen. ये सभी आपकी वर्ब्स हैं। जब ये वर्ब्स आपको आएंगी तो आप इजीली क्या कर पाएंगे, इस स्टोरी को लिख पाएंगे। तो सारे आप लोगों को लिखना है और चैप्टर वाइज इसे कंप्लीट करेंगे। इसके बाद जितनी वर्ब्स हैं वो आपका होमवर्क है, आप खुद से उन्हें फाइंड आउट कीजिए, लाइन से लिखिए। तो आप लोगों के लिए जो होमवर्क है जो आप करेंगे, इसमें आपको कैरेक्टर्स के नाम याद हो जाने चाहिए, साथ में आपको इसकी समरी जो है वो लिखनी है और जो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको आप मार्क करेंगे और साथ में वर्ब्स ज़रूर लिख लेंगे। सारी वर्ब्स के साथ में सेंटेंसेस आप फॉर्म करेंगे तो सारी स्टोरी अपने आप बन जाएगी। तो मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।